ये जो मैं आपको बता रहा हूं चीजें, ये शिक्षा निदेशालय मतलब एजुकेशन मिनिस्ट्री ने जारी करी है और ये आपको बहुत ध्यान से सुननी पड़ेगी। मैं क्या बोल रहा हूं, सब बच्चे ध्यान से देखो इसको। आपको अपने सेंटर पर 30 मिनट पहले पहुंचना है। जो बच्चे लेट जाएंगे उनको एंट्री नहीं मिलेगी और ऐसी मेरे पास खबरें आई हैं कि कई बच्चे लेट पहुंचे और उनको एंट्री नहीं मिली। शिक्षा निदेशालय यानी कि एजुकेशन मिनिस्ट्री ने साफ साफ बोल दिया, छात्रों को परीक्षा देख लीजिए, अगर आपको लग रहा है कि मैं अपनी तरफ से बोल रहा हूं, छात्रों को परीक्षा समय से कम से कम 30 मिनट पहले परीक्षा केंद्र पर पहुंचना होगा। तो एग्जाम से पहले ही, अगर आपके एग्जाम अभी तक स्टार्ट नहीं हुए तो उससे पहले ही आप अपने पेरेंट्स के साथ जाकर या किसी और के साथ जाकर, बड़े के अकेले मत जाना, अपना सेंटर देख लेना भाई, और ये देख लेना रास्ता कौन सा है इजी। किसान आंदोलन चल रहा है एनसीआर में, दिल्ली में, हरियाणा, पंजाब में दिक्कत है रोड्स की। आप प्यारे बच्चों थोड़ा सा देख लेना कहां से जाना है, किस तरह निकलना है, नहीं तो आपको दिक्कत हो सकती है। पंजाब, हरियाणा, दिल्ली, एनसीआर वाले बच्चे एक बार कमेंट कर दो और लाइक कर दो वीडियो को। दूसरा, छात्रों को परीक्षा समय से कम से कम 30 मिनट पहले। दूसरा, सीबीएसई एडमिट कार्ड के बिना किसी भी छात्र को परीक्षा देने की अनुमति नहीं दी जाएगी, इसलिए एडमिट कार्ड साथ ले जाना ना भूलें। कोई भी बच्चा एडमिट कार्ड के बिना अगर होगा तो उसको कोई परमिशन नहीं मिलेगी किसी भी कंडीशन में। एडमिट कार्ड को संभाल कर लेके जाना। परीक्षा कक्ष में सामान साझा करने की अनुमति नहीं है, इसलिए अपनी स्टेशनरी लेकर आएं। ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है। कुछ बच्चों को हैबिट होती है कि वो परीक्षा कक्ष में यानी कि एग्जाम हॉल में बहुत सारी चीजें मांगते रहते हैं। स्कूल में तो सब चल जाता है, होम एग्जाम में चल जाता है, सर रबड़ ले लूं, सर ये ले लूं, सर पेंसिल ले लूं, सर ये ले लूं, सर उन भैया से ये ले लूं, तो स्कूल के टीचर तो अलाउ कर देते हैं, लेकिन बेटा बोर्ड में आपको अलाउ नहीं करेंगे। तो बोर्ड में आप अपनी सामान लेकर जाना। एक बार ये ध्यान रखना कि कुछ भी आपको शेयर करने के लिए परमिशन नहीं मिलेगी। दूसरा नेक्स्ट पॉइंट, परीक्षा हॉल में कोई भी अनधिकृत सामग्री ना ले जाएं। कैलकुलेटर, मोबाइल या फिर स्मार्ट वॉच, ये सब चीजें आप नहीं लेके जाएं। एक बार मुझे कमेंट करके बता दो आपके पास वॉच कौन सी है। एक तो घड़ी ये होती है, देखो जो मेरी घड़ी है, ये तो नॉर्मल घड़ी है, देख लो, इसको बोलते हैं एनालॉग वॉच। इसको ये घड़ी अलाउड होती है, लेकिन आपके पास अगर स्मार्ट वॉच है तो वो अलाउड नहीं होगी। स्मार्ट वॉच लेके मत जाना और इस तरह की कोई भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस, ब्लूटूथ वाली डिवाइस लेके मत जाना, नहीं तो आप फंस जाओगे बच्चों। कौन सी घड़ी आपके पास मुझे बता के जाओ, जल्दी कमेंट करो। परीक्षा हॉल में किसी भी इलेक्ट्रॉनिक उपकरण या किसी अनुचित साधन के उपयोग ना करें, समझ गए। छात्रों को एक बार में एक बार फिर से डेट शीट चेक कर लेनी चाहिए। ये पॉइंट भाई बहुत इंपॉर्टेंट है। छात्रों को एक बार फिर से डेट शीट चेक कर लेनी चाहिए, क्योंकि परीक्षा के दबाव एवं कई बार अति उत्साहित होने से छात्रों को लगता है कि संबंधित तिथि पर किसी और विषय की परीक्षा है और वो फंस जाते हैं। मेरे साथ भी ऐसा हुआ था इलेवेंथ क्लास में। कई बार बच्चे ज़्यादा जोश में आकर या डर के मारे भूल जाते हैं कि उनका एग्जाम कौन सा है और वो किसी और एग्जाम की तैयारी करते रहते हैं। आपके साथ भी ऐसा कभी ना कभी हुआ होगा।
सर की अलाउड है? नहीं बेटा, की अलाउड नहीं है, की लेके मत जाना। स्मार्ट वॉच अलाउड नहीं है, digital watch allowed, digital watch तो लेके ही मत जाना, एनालॉग वॉच लेके जाना, इस तरह की देखो ये वॉच लेके जाना। तो कई बार ऐसा होता है कि आपको लगता है पेपर ये वाला है और आप उसकी तैयारी करते रहते हो, पता लगा वहां दूसरा पेपर होता है, आपको दिक्कत हो सकती है। भाई ऐसे मत करना, अपनी डेट शीट को ध्यान से दो तीन बार डेली पढ़ा करो और मैं सारे पेपर अपने मेन मेन अपने पेरेंट्स को बता दो। और मैं सारे पेरेंट्स से रिक्वेस्ट करता हूं कि अपने बच्चों को, अपने बच्चों की डेट शीट देख लो और अपने बच्चों की डेट शीट को याद करके अच्छी तरह बच्चों को बताते रहना कि आपका पेपर कौन सा है। वैसे मैं कहूंगा आप घड़ी लेके ही मत जाना, टेंशन से बचो, घड़ी लेके मत जाओ भाई, कोई जरूरत नहीं है घड़ी ले जाने की। आप वहां पर घड़ी लगी होती है, टाइम जो है पता चल जाता है। मेट्रो कार्ड ले जा सकते हैं लेकिन बाहर जमा करवा लेंगे जहां तक मुझे लगता है। कपड़े फैंसी पहन के मत जाना, अपनी किट लेके जाना, ट्रांसपेरेंट बोतल ट्रांसपेरेंट और पेन ब्लू केवल। कोई भी बच्चा, मैं यहां लिख देता हूं, I am from Imlia, Tarannum Hasan, hello भाई इमलिया वालों, सलाम वालेकुम। ओनली ब्लू पेन याद रखो, ओनली ब्लू पेन, मैं ब्लू कलर से लिखूंगा, ब्लू पेन, केवल ब्लू पेन से ही आप लिख सकते हो। कोई बच्चा भी ब्लैक पेन या किसी और कलर के पेन से लिखना मत, क्योंकि वो पेन से अलाउड नहीं है सीबीएसई में लिखना, ये आप ध्यान रखिए। ब्लू पेन लेके जाना है आपको सिर्फ। तो बस यही थी। और 33% पे पास होते हैं, 33% लाने होते हैं। जैसे कोई पेपर 100 नंबर का है तो उसमें आपकी मिनिमम 33 नंबर आने चाहिए, तभी आप पास होते हो। इससे कम पे कंपार्टमेंट मानी जाएगी, 2 सब्जेक्ट तक कंपार्टमेंट होती है। आशुतोष कुमार राम राम, ठीक है बेटा।